हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज आपके सामने मैं अपनी एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत अच्छी साबित होगी, आपके बहुत फ़ायदा करेगी। तो दोस्तों जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें व शेयर करें। तो दोस्तों चलते हैं अपने विषय की तरफ। आज का टॉपिक है दोस्तों हमारा पथरी के ऊपर। जो गुर्दे में गुर्दे में पथरी हो जाती है, kidney में पथरी हो जाती है और वह पथरी बहुत परेशान करती है। जब भी व्यक्ति पेशाब करने जाता है तो पेशाब करते समय उसे इतनी पीड़ा होती है कि जिस व्यक्ति को पथरी होती है वही इसका अनुमान लगा सकता है और वही उसको दर्द को पहचान सकता है कि उसे कितनी पीड़ा हो रही है। तो दोस्तों ये नुस्खा ज़्यादा नहीं, बस दो चीज़ों पर है और मैं समझता हूँ कि अगर आप इसका सही तरह से प्रयोग करेंगे तो आपकी पथरी ज़रूर बाहर निकल जाएगी, चाहे पथरी आपकी बड़ी ही क्यों ना हो। दस एम एम पंद्रह एम एम तक की पथरी कहीं भी हो आपकी, कैसे भी हो, निकल जाएगी। और भी बड़ी होगी तो उसके लिए नुस्खे को आपको लंबा इस्तेमाल करना पड़ेगा, लंबे समय तक आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो दोस्तों चलते हैं अपने नुस्खे की तरफ। हमें इसमें दो चीज़ लेनी है। पहला दोस्तों लेना है हमें बालम खीरा और दूसरा लेना है दोस्तों हमें गोखरू। ये दोनों चीज़ें हमें साबुत लेनी है और हमें इसको बालम खीरे को भी हमें जोकुट करना है, यानी कि दरदरा पीसना है, और गोखरू को भी हमें जोकुट करना है, यानी दरदरा पीसना है। अब इन दोनों मिश्रण को आपस में मिला लीजिए और मिलाने के बाद में आप इसमें से पंद्रह दस से पंद्रह ग्राम की मात्रा में आप इसे इसके आठ गुने पानी में इसे मिलाकर बॉईल कीजिए। हल्की आंच पर, धीमी धीमी आंच पर इसे बॉईल करना है ताकि इन दोनों औषधियों के तत्व पानी के अंदर समावेश हो जाएं। अब इस काढ़े को, ये एक काढ़ा फॉर्म में बन जाएगा। जब ये पानी एक चौथाई बचे तो आप इसको उतार लीजिए और ठंडा करने के बाद में आप इसे खाली पेट इस्तेमाल करेंगे तो आपकी पथरी कैसी भी होगी वह धीरे धीरे निकलना शुरू हो जाएगी। और जो भी आपके पेट में दर्द हो रहा है, गुर्दे में दर्द हो रहा है पथरी होने के कारण, वह भी आपका पहली खुराक से ही आपको आराम करेगा। तो इस नुस्खे को आप सुबह शाम इस्तेमाल करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिल रहा है और कुछ ही दिनों में आपकी पथरी पेशाब के रास्ते से रेज़ा रेज़ा होकर, यानी कि रेत की तरह फॉर्म में आकर वह निकल जाएगी और आपको पता भी नहीं चलेगा। आप अल्ट्रासाउंड करा के भी चेक करा सकते हैं बाद में, इसका प्रयोग करने के बाद में। तो आप तकरीबन सौ ग्राम बालम खीरा ले लीजिए और सौ ग्राम गोखरू ले लीजिए। आप इसका प्रयोग करिए, फिर आप अपना चेकअप करा सकते हैं। तो देखेंगे कि आपकी जो kidney में, गुर्दे में पथरी है वह आपकी पूर्णतः से निकल जाएगी। बस आपको ऐसी चीज़ें नहीं खानी है जो पथरी बनाने का काम करती हैं।
तो और मैदे तेल चिकनाई का सेवन थोड़ा आपको कम करना है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कृपया आप कमेंट बॉक्स में बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।